हेलो एवरीवन, इस वीडियो में करते हैं Class 3 का Gunjan. तो आज के वीडियो में करेंगे हम अपना अगला पाठ राजेंद्र बाबू। सो ये है आपका पाठ, पाठ का नाम है राजेंद्र बाबू। तो क्या आपको पता है हमारे भारत के सबसे पहले राष्ट्रपति मतलब फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया कौन थे? वो थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो उन्हीं के बारे में यहाँ पर एक छोटा सा पाठ है राजेंद्र बाबू, ठीक। तो उन्हीं के जीवन का एक हिस्सा है जो यहाँ पर बताया गया है, ठीक है। चलिए उसको हम पढ़ते हैं। तो देखिए, सुबह का समय था, सुबह का समय था, है ना, मॉर्निंग टाइम था। गज्जन नल से एक बाल्टी पानी भरता और उसे लेकर भवन की ओर दौड़ता। तो गज्जन कोई है, ठीक है, तो यहाँ पे आप एक आदमी का पिक्चर देख सकते हैं, वो जो है पानी से जो है बाल्टी से पानी भरता है और उसे लेकर भवन की तरफ मतलब घर की तरफ दौड़ता है। इस बीच नल के नीचे रखी बाल्टी भर जाती और इससे क्या होता है, जब वो एक बाल्टी लेकर घर में जाता है तब तक जब वापस आता है दूसरी बाल्टी जो है भर जाती है। वह उसे उठाता और लेकर दौड़ा दौड़ा भीतर जाता और फिर वो उसको उठाता है, फिर लेकर दौड़ दौड़ कर भीतर जाता है। भीतर मतलब अंदर चले जाता है, घर के अंदर दौड़ा दौड़ा। तब क्या देखता है, तभी कंधे पर अंगोछा डाले, हाथ में धोती और लोटा लिए एक व्यक्ति आया। तभी वहां पर एक आदमी आता है, एक व्यक्ति आता है जो ऐसे धोती वगैरह पहन के आता है और हाथ में लोटा होता है और धोती के ऊपर क्या होता है, अंगोछा होता है, जो कंधे पे डालते हैं ना, एक धोती के साथ जो कंधे पे डालते हैं वो भी डाले एक आदमी आता है। वह बोला, वह कहता है, भाई जरा बाल्टी दे दो, हम भी नहा ले। तो वो कहता है कि भाई जरा बाल्टी दे दो। किससे बोलता है वो? गज्जन से बोलता है कि भाई जरा बाल्टी दे दो, हम भी नहा लें। देखिए जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये है वो आदमी, ठीक है, जो आया था। वो कहता है कि जरा हमें, हम भी नहा लें, हमें भी पानी दे दो। तो गज्जन क्या कहते हैं, तुम्हें क्या जल्दी है, कुछ देर रुक जाओ, अभी हमें भीतर पानी पहुंचाना है। तो वो कहता है कि तुम्हें इतनी जल्दी क्यों है, थोड़ी देर वेट करो, अभी मुझे जो है ये पा-, सारा पानी जो है भीतर घर के अंदर तक ले जाना है। गज्जन ने कहा, बस एक बाल्टी दे दो, झट से दो चार लोटे पानी डाल लेंगे, उस व्यक्ति ने कहा। तो वो आदमी कहता है कि अरे बस एक बाल्टी पानी दे दो, हम दो चार लोटे मतलब दो चार मग पानी मैं अपने ऊपर डालूंगा और नहाऊंगा, ठीक है, तो दो चार लोटे ही पानी मैं उसमें से डालकर अपना काम निपटा लूंगा, ऐसे वो आदमी कहता है। तब गज्जन नाराज होकर कहते हैं, अरे तुम समझते क्यों नहीं, आज सभा है, आज सभा है मतलब आज कुछ मीटिंग है, तुम समझते क्यों नहीं हो, भीतर बड़े-बड़े लोग आए हुए हैं, मतलब अंदर जो है बहुत बड़े-बड़े लोग आए हुए हैं, उनके नहाने के लिए हर कमरे में पानी पहुंचाना है। तो उनको नहाना है, सारे लोगों को, बड़े-बड़े लोग आए हैं, इसलिए हर कमरे में हर बाथरूम तक ना उन्हें उसे पानी पहुंचाना है। देर मत करवाओ, मतलब मुझे लेट मत करवाओ। गज्जन ने बाल्टी लेकर जाते हुए कहा और गज्जन जो है एक बाल्टी लेकर वहां से चला गया।
तो अब वो व्यक्ति कहता है, अच्छा लाओ हम भी मदद कर देते हैं। वह व्यक्ति बोला। तो वो व्यक्ति कहता है कि कोई बात नहीं, अब मैं भी करूँगा आपकी मदद, मुझे भी लाओ, मतलब मैं भी, हम भी मदद आपकी कर देते हैं। उस व्यक्ति ने धोती गर्दन पर डाली, लोटा रखा और बाल्टी भरते ही दौड़ दौड़ कर गज्जन को पकड़ाने लगा। यानी वो आदमी भी अब गज्जन की मदद करने लगा। एक एक बाल्टी भरता गया, धोती लोटा सब उसने अपना साइड में रखा और बाल्टी को भर भर के जो है दौड़ दौड़ कर गज्जन तक पकड़वाने लगा। थोड़ी देर में सारे कमरे में पानी पहुंच गया और उसने जो है गज्जन की मदद की और सारे कमरे में, सारे बाथरूम तक जो है पानी पहुंचा दिया गया उन लोगों के नहला नहाने के लिए। गज्जन बैठकर सुस्ताने लगा। गज्जन जो है फिर बैठकर सुस्ताने लगा, मतलब उसे आलस आने लगा, ठीक है। देन उस व्यक्ति ने झटपट स्नान किया। तो वो जो व्यक्ति था ना ये वाला, उसने जो है जल्दी से स्नान किया, मतलब नहाया और गज्जन को धन्यवाद देकर वहां से चला गया। और उसने जो है गज्जन को थैंक यू बोला, क्योंकि उसको नहाने दिया ना उससे, इसीलिए उसने जो है थैंक यू बोला और वहां से चला गया। देन क्या हुआ, थोड़ी ही देर में सभा शुरू हुई। फिर थोड़ी ही देर में मीटिंग वहां पर शुरू हो गई। स्वयंसेवक नेताओं को शरबत के गिलास पकड़ाए जा रहे थे, पकड़ा रहे थे। तो स्वयंसेवक जो है नेताओं को शरबत के गिलास पकड़ा रहे थे। स्वयंसेवक मतलब जो आ, सर्विस करते हैं, जो वहाँ पे काम कर रहे थे ना, वो नेताओं को, बड़े-बड़े नेताओं को तो शरबत के गिलास दे रहे थे। गज्जन भी उत्साह से सबको ग्लास पकड़ा रहा था। तो गज्जन भी जो है उसी काम में लगा हुआ था, जिसने सुबह बाल्टी भरा था ना, वो अभी शरबत पकड़ाने में लगा हुआ था। उसने सामने बैठे व्यक्ति को ग्लास पकड़ाया तो हक्का बक्का रह गया। और फिर जाकर उसने एक व्यक्ति को ग्लास पकड़ाया और वो देखकर वो हक्का बक्का रह गया, मतलब वो चौंक गया जब उसने उस आदमी को देखा। अरे यह तो वही है जिन्हें मैंने बाल्टी नहीं दी थी। तब उसने देखा कि ये वही आदमी है, वही व्यक्ति है जो सुबह बाल्टी भरकर गज्जन की मदद कर रहा था। गज्जन को हक्का बक्का देखकर मदन मोहन मालवीय जी बोले, तो दूसरे आदमी मदन मोहन मालवीय जी बोले, वो बोलते हैं इन्हें नहीं जानते हो भाई, ये तो अपने राजेंद्र बाबू हैं। तो कोई और उन्हें बताते हुए कहता है कि अरे आप इतना चौंक कर क्यों देख रहे हो, क्या आप जानते नहीं ये हमारे राजेंद्र बाबू हैं। गज्जन तो बहुत ही शर्मिंदा हो गए और गज्जन ने क्या किया, राजेंद्र बाबू के पैर पकड़ लिए और क्षमा मांगने लगे। क्षमा मतलब माफी मांगने लगे, सॉरी कहने लगे, ठीक है। तो राजेंद्र बाबू मुस्कुराए, राजेंद्र बाबू ने स्माइल किया और गज्जन को गले से लगा लिया और गज्जन को जो है उन्होंने हक किया, क्योंकि यही राजेंद्र बाबू थे जो सुबह धोती पहनकर इस गज्जन की मदद कर रहे थे पानी भरने में।
है ना। देखिए यहाँ पे बताया है कि सादगी के पुजारी ये राजेंद्र बाबू हमारे पहले राष्ट्रपति बने। सादगी मतलब सिंप्लिसिटी। कभी-कभी आपने देखा होगा जिनके पास बहुत पैसे होते हैं, जो बड़े-बड़े आदमी होते हैं, वो बहुत ही घमंडी होते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनके पास सब कुछ होता है, बड़ा नाम होता है, पैसा होता है, पर फिर भी वो बहुत ही सिंपल होते हैं, उनमें सादगी होती है, मतलब सिंप्लिसिटी होती है। तो ऐसे ही एक व्यक्ति थे राजेंद्र बाबू, जो हमारे सबसे पहले राष्ट्रपति बने, मतलब प्रेसिडेंट बने। राष्ट्रपति भवन में रहने पर भी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने रह के रहन सहन में कोई अंतर नहीं आया। राष्ट्रपति भवन मतलब जो प्रेसिडेंट हाउस है ना, जहाँ, जहाँ पे राष्ट्रपति रहते हैं, जहाँ पर वो रहते थे, तो वहाँ पर रहने पर भी, वहाँ पर बहुत फैसिलिटीज़ होती हैं, पर वहाँ पर रहने के बाद भी उन्होंने अपना रहन सहन में कोई अंतर नहीं दिखाया। मतलब उनका कोई स्टाइल बदला नहीं, वो जैसे सादगी से पहले रहते थे और वहाँ पर जाकर भी वो वैसे ही रहते थे। वो उनकी पर्सनालिटी बहुत ही सिंपल थी, ठीक है। वे सदा एक साधारण किसान की तरह ही जीवन बिताते रहे। वो पहले जैसे किसान की तरह जीवन बिताते थे ना, बाद में भी वो उसी तरह एक साधारण, एक नॉर्मल, एक ऑर्डिनरी फार्मर की तरह ही उन्होंने अपने आका, आगे का जीवन भी बिताया था और देश की सेवा करते रहे और अपने देश के लिए मतलब भारत की सेवा करते रहे एज अ प्रेसिडेंट, ठीक है, एक राष्ट्रपति बनकर। तो यही है उनके बारे में एक छोटा सा हिस्सा जो, तो उनके जीवन का एक छोटा सा हिस्सा जो यहाँ पे हमें बताया गया है डॉक्टर राजेंद्र बाबू। होप आपको समझ में आया होगा। अब मिलते हैं अगले वीडियो में अगले पार्ट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।